C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक 22 दायां बायां, सफ़ा नंबर 144। नीचे एक हाथ की तस्वीर बनी है। इस पर अपनी हथेली रखो। अंगूठे पर अंगूठा और उंगलियों पर ungaliyan. सफ़ा नंबर 145। तुमने अपना जो हाथ तस्वीर पर रखा है वो तुम्हारा दायां हाथ है। अब अपना दूसरा हाथ कॉपी के सफ़े पर रखो और बाएं हाथ से उसके किनारे पर पेंसिल चलाकर तस्वीर बनाओ। इस बार तुमने जिस हाथ की तस्वीर बनाई है वो तुम्हारा बायां हाथ है। आओ एक गाना गाएं। करो दायां हाथ आगे, करो दायां हाथ पीछे, करो ये ऊपर नीचे और थोड़ा मुस्कुराओ, आएगा फिर मज़ा। करो बायां हाथ आगे, करो बायां हाथ पीछे, करो ये ऊपर नीचे और थोड़ा मुस्कुराओ, आएगा फिर मज़ा। इस तरह अब दाएं पैर और बाएं पैर के लिए भी गाओ। अब देखो और बताओ कि क्लास में तुम्हारी बाईं तरफ क्या है, तुम्हारे पीछे क्या है, तुम किसकी बाईं तरफ बैठे हो, तुम्हारी दाईं तरफ क्या है, तुम्हारी दाईं तरफ कौन बैठा है, तुम्हारे आगे क्या है, तुम किसकी दाईं तरफ बैठे हो। इशारों व हरकत के साथ गाने से बच्चों को लुत्फ आएगा। वो दायां बायां, ऊपर नीचे, आगे पीछे खुद अपने तजुर्बे से सीखेंगे। सफ़ा नंबर 146। ये एक तस्वीर है जिसमें रुचिरा दरमियान में है। अब तुम इसी तस्वीर में बनाओ। रुचिरा के पीछे किताब, रुचिरा के आगे पेड़, रुचिरा की दाईं तरफ किसी जानवर की तस्वीर, रुचिरा की बाईं तरफ कुर्सी। सफ़ा नंबर एक सौ सैंतालीस। रुचिरा को घर से स्कूल पहुंचाओ। तस्वीर में स्कूल देखो। रुचिरा के घर से स्कूल तक का रास्ता भी तलाश करो। अब रुचिरा के घर से स्कूल तक का रास्ता रंगीन पेंसिल से दिखाओ। यहाँ एक तस्वीर दी गई है।
जिसमें मुख्तलिफ़ जगहें दिखाई गई हैं। सफ़े की निचली तरफ़ रुचिरा है और उसकी बाईं जानिब रुचिरा का घर है। आगे की तरफ़ dayein जानिब एक पेड़ है, उसके करीब एक हैंडपंप और घर बना हुआ है। उससे आगे dayein जानिब पार्क है, उसके करीब कुआँ और डाकघर है। बाईं जानिब बस स्टॉप है और अस्पताल की इमारत है। dayein जानिब स्कूल की इमारत, दरमियान में पेड़ और उसके करीब दुकान है। सफ़ा नंबर 148 रुचिरा को घर से स्कूल तक के रास्ते में कौन कौन सी जगहें मिलेंगी? उनके नाम लिखो। यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। उनमें से कौन सी जगहें और चीज़ें dayein तरफ़ मिलेंगी और कौन सी बाईं तरफ़? यहाँ एक जदूल दिया गया है, जिसके दो कॉलम हैं, dayein तरफ़, बाईं तरफ़। यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। रुचिरा को घर से स्कूल जाते वक्त कल कितनी बार मुड़ना पड़ेगा? अगले सफ़े पर एक तस्वीर बनी है। ये तस्वीर पहले दी गई तस्वीर का छोटा नमूना है। इसमें जगहों की तस्वीरों की बजाय कुछ निशानात बनाए गए हैं। ऐसी तस्वीर को नक्शा कहते हैं। निशानों को पहचानो और जगहों के नाम लिखो। सफ़ा नंबर एक सौ उनतालीस। गुलाबी रंग में घर, झोपड़ी नुमा, हरे रंग का पेड़, काले रंग के दायरे में स्लेटी रंग की बिंदी के साथ हैंडपंप, लाल रंग का आधा दायरा, गेट, भूरे रंग के दायरे में आसमानी रंग कुआँ, लाल रंग का चौरस खाना, बस स्टॉप, गुलाबी चौरस खाने में छोटा पीले रंग का खाना, डाक खाना, सफ़ेद खाने में लाल रंग का जमा का निशान, गुलाबी खाने में नीले रंग का दायरा दुकान के लिए और गुलाबी खाने में पीले रंग का कांटे का निशान। सफ़ा नंबर 150 नीचे एक फहरिस्त दी गई है। इसमें तुम अपनी मर्ज़ी से कुछ निशानात यानी इशारे बनाओ। ये निशान पहले वाले निशानों से मुख्तलिफ़ बनाना। अब अपने बनाए हुए निशानों को नक्शे में भी बनाओ। इस सफ़े पर एक नक्शा दिया गया है, जिसमें मुख्तलिफ़ खाने हैं। सफ़े की बाईं जानिब निशानात बताए गए हैं। रुचिरा का घर, स्कूल, डाकखाना, पेड़, अस्पताल, बस बस स्टॉप, कुआँ, दुकान, फाटक, दरवाज़ा, घर। बच्चों के सामने नक्शों में निशानात बनाने की ज़रूरत की वजाहत कीजिए। बच्चों के बनाए गए निशानों पर गुफ्तगू करना दिलचस्प और मुफीद साबित होगा। सफ़ा नंबर एक सौ इक्यानवे। सफ़ा नंबर एक सौ उनतालीस में तुमने अस्पताल के लिए जमा का निशान देखा होगा। इस निशान की मदद से बग़ैर पढ़े ही अस्पताल को पहचाना जा सकता है। ऐसे और कौन-कौन से निशान तुम्हें अपने Aas Pass दिखाई देते हैं? उनकी तस्वीरें बनाओ और लिखो कि वो क्या दिखाती यानी ज़ाहिर करती हैं। इस सफ़े की dayein जानिब कुछ खाने बनाए गए हैं और इसका उन्वान है तस्वीर। बाईं जानिब खाली जगह दी गई है, जिसका उन्वान है क्या ज़ाहिर करती है। सफ़ा नंबर एक सौ बावन। नक्शे में दिखाए गए निशानों की फहरिस्त बनी है। ध्यान से देखो और लिखो। इस सफ़े पर एक नक्शा बना है, जिसमें मुख्तलिफ़ निशानात बनाए गए हैं। सफ़े की बाईं जानिब उन जगहों के लिए कुछ निशानात मुंतखब किए गए हैं। घर, पेड़, हैंडपंप, गेट, कुआँ, बस स्टॉप, डाक खाना, अस्पताल, दुकान, स्कूल। इस सफ़े की dayein जानिब नक्शा दिखाया गया है। इस नक्शे पर पाँच पेड़, चार घर, एक स्कूल, एक दुकान, एक अस्पताल और एक कुआँ दिखाया गया है। यहाँ एक डाक खाने के लिए भी निशान का इस्तेमाल किया गया है। नक्शे में कितने घर हैं? नक्शे में कितनी दुकानें हैं? नक्शे में कितने पेड़ हैं? जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। सफ़ा नंबर एक सौ तिरपन। नक्शे में कितने हैंडपंप हैं? स्कूल डाक खाने के पास है या अस्पताल के पास? बस स्टॉप के पास क्या है? अगर नक्शे के साथ फहरिस्त न होती तो क्या तुम नक्शे को पढ़ पाते?
रियाजी में जो निशानात तुमने सीखे हैं, उनमें से कुछ को यहाँ पर लिखो। जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। तुम्हारे घर से स्कूल जाने के रास्ते में जो जगहें या चीज़ें मिलती हैं, उन्हें निशानात के ज़रिए दिखाओ। तुम अपनी पसंद के निशानात चुन सकते हो। यहाँ जवाब के लिए खाली जगह दी गई है। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का बाईसवां सबक दायां बायां यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्यपुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.